नमस्कार, मैं हूं गरिमा, स्वागत है आपका dastaklive में। खरगोन में सुनसान स्थानों पर कट्टा दिखाकर लूट करने वाले तीन बदमाशों को बड़वाह थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर उनसे एक देसी पिस्टल सहित पच्चीस सौ रुपये जब्त किए हैं। एएसपी ने लूट का पर्दाफाश किया है। एएसपी जितेंद्र सिंह पवार ने बताया कि 15 नवंबर को रात्रि करीब साढ़े बारह बजे फरियादी सुनील काटकूट रोड पर अग्रवाल फैक्ट्री के पास मोड़ पर रोड किनारे पिकअप खराब हो जाने पर रोड किनारे खड़ा करके पिकअप की हेडलाइट चालू करके खड़ा था। उसी समय तीन व्यक्ति पल्सर बाइक से आए और सीने पर देसी कट्टा अड़ाकर थप्पड़ मारे और तीन हजार रुपए व साथ ही कुंवर सिंह से पांच हजार रुपए एवं कल्लू से पैंतालीस सौ रुपए नगद और driving licence, Aadhaar card, ATM card छीनकर बाइक से तीनों बदमाश फरार हो गए थे। पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर आरोपी कृष्णा राठौर, ग्राम सोठी, मुलेश रावत, राजेंद्र बलाई, तीनों ग्राम बारुल बलवाड़ा को गिरफ्तार किया गया है। खरगोन से हबीब आजाद की रिपोर्ट।
बड़वा पुलिस द्वारा एक सुनील डावर करके फरियादी की शिकायत पर लूट की घटना में दो आरोपियों को हिरासत में लिया गया। उनसे जब विस्तृत पूछताछ की तो तीसरे आरोपी की भी जानकारी मिली है। इसमें तीन आरोपी हैं, एक कृष्णा राठौड़ है, एक राजेंद्र राधेश्याम है, एक मुलेश रावत है। ये तीनों आरोपी काटकूट क्षेत्र के सोटी बारूल और खमकी बारूल के निवासी हैं और इनसे पुलिस ने इनके द्वारा लूट की वारदातों में उपयोग किया गया देशी कट्टा पिस्टल रूपी है, वो भी जब्त किया है। कुछ रुपए जब्त किए और फरियादी के आधार कार्ड आदि जब्त किए हैं और इनका रिमांड लिया गया है और इनसे और अन्य लूट और चोरी की वारदातें निकलने की संभावना है।